तो हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel exchange 22 prediction में। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे exchange 22 एप्लीकेशन पे एक बिल्कुल ही आसान सा तरीका, जिससे कि हम महीने का अगर हमारा बजट है दस हज़ार रुपये तो ईजीली उसको टू एक्स कर लेंगे, ठीक है ना। मैं ज़्यादा बड़ा चढ़ाकर आपको नहीं बताऊंगा कि आप दस हज़ार से जो एक लाख कर लोगे। जैसे जैसे आप उसमें पैसा बनाओगे, आप सीखोगे, तो ऑटोमेटिक आपको रिजल्ट मिलेगा और आपका पैसा जो है वो आपको पता लगेगा कि हाँ मैं कुछ अर्न कर रहा हूँ। तो सबसे पहले दोस्तों ये है अपना टेलीग्राम चैनल, इसका लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और साथ ही साथ दोस्तों व्हाट्सअप चैनल का भी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिलेगा, तो ज्वाइन कर लेना टेलीग्राम को। यहाँ पे आपको एक्सचेंज की पिक्स वगैरह मिलती है और साथ ही साथ दोस्तों हम टीम्स वगैरह प्रोवाइड करते हैं। अब बहुत सारे लोग हमको फॉलो करके रखते हैं ताकि हम एक्सचेंज का आपको पिक्स प्रोवाइड करते हैं ना, जिसमें कि हम एक प्लेयर को बाय या सेल कर सकते हैं और जिसका कि भी आपको स्ट्रेटेजी वीडियो मिलेगा। तो एक्सचेंज जो लोग ड्रीम इलेवन वगैरह पे खेलते हैं, जहाँ पे कि ग्यारह प्लेयर्स की टीम वगैरह क्रिएट करके खेलते हैं, तो वो तो देखो टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर ही सकते हैं, क्योंकि हम जो है वो रिस्क लेते हैं। विदाउट रिस्क आज के टाइम में सर्वाइव करना ही मुश्किल है। सो हम आपको अच्छे प्लेयर्स देते हैं, जिसको हम सेल करते हैं हम उसको टीम में ही नहीं रखते हैं। कैप्टन वाइस कैप्टन तो दूर की बात, जो अच्छा कर रहा है लोग क्या करते हैं उसको, उसका सिलेक्शन होता है एटी टू नाइन्टी परसेंट, तो लोग उसको भी लेके आते हैं, तो हम उसको ड्रॉप करने की क्षमता रखते हैं और उस हिसाब से टीम क्रिएट करते हैं और लगभग हमारे फेवर में रहता है। जिस दिन हम जीतते हैं तो ऑल ओवर सारे कॉन्टेस्ट ही जीतते हैं, कुछ एक आध कॉन्टेस्ट रह जाता है। सो अब आपको एक्सचेंज के साथ साथ टीम भी हम प्रोवाइड करने लग गए हैं, तो इधर उधर क्यों, आपको अच्छा रिजल्ट देंगे। दस में से सात से आठ बार हमारी पूरी कोशिश रहती है। ऐसा नहीं है कि मैं आपको बोलूँ कि मैं हमेशा ही जिताता हूँ। एक विनिंग रेशियो रहता है दस में से सेवन पॉइंट फाइव, साढ़े सात, सात का हमारा विनिंग परसेंटेज रहता है, मतलब सत्तर पचहत्तर परसेंट रिजल्ट हम आपको निकाल के देते हैं। सो आपकी चॉइस है, अगर आप ज्वाइन रहना चाहोगे तो आप प्रॉफिट बनाओगे। एंड दोस्तों एक्सचेंज टू एप्लीकेशन को जिन्होंने अभी तक डाउनलोड नहीं किया, इस एप्लीकेशन के बारे में पहली बार सुन रहा है या पहले सुना है तो अभी तक डाउनलोड नहीं किया तो डाउनलोड करो दोस्तों। यहाँ पर जीएसटी के साथ साथ टीडीएस भी फ्री है और साथ ही साथ हम एक प्लेयर को सिंपल वे में बाय या सेल करके प्रॉफिट बना सकते हैं। वैसे तो हमें ग्यारह प्लेयर्स की टीम बनानी पड़ती है, मैं नहीं बोलूँगा कि ये कॉन्सेप्ट ख़राब है, ये भी कॉन्सेप्ट अच्छा है, जिसको जिसमें मज़ा आता है वो बढ़िया बात है। बट यहाँ पर जो अब इस स्ट्रेटजी की हम बात करेंगे तो इसमें आपको एक एक चीज़ बताई जाएगी विद प्रूफ, और आप आपको लगेगा कि हाँ इस एप्लीकेशन पे कमाना आसान है, बस हमें अपना फंड मैनेजमेंट करना है, अपना इन्वेस्टमेंट अच्छे से करना है। तो इसका भी डाउनलोड लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा और कमेंट सेक्शन में कमेंट पिन करके रखा हुआ है। Refer code का यूज़ कर लेना ताकि आपको एक्स्ट्रा ढाई सौ रुपये का रियल कैश मिलेगा, जिसकी टर्म एंड कंडीशन मैंने बता के रखी हुई है। और साथ ही साथ टेलीग्राम पे भी आपको ज्वाइनिंग लिंक मिल जाएगा, इसका डाउनलोड लिंक मिल जाएगा, Fantasy यात्रा और एक्सचेंज दोनों का। तो चलिए दोस्तों अब मेन जो हमारी स्ट्रेटजी है उसके बारे में बात करते हैं। आपको मैंने पहले भी बताया था ग्राफिक स्ट्रेटजी करके ये वीडियो बनाया था। अब इसकी पार्ट वाइज सीरीज़ में कंटिन्यू करूँगा क्योंकि अभी हम कंसिस्टेंट हो चुके हैं यूट्यूब पे, अपना पूरा फोकस जो अभी Fantasy यूट्यूब इन पे ही है और जीत पे है अपना, ठीक है ना। कॉन्फिडेंस बूस्ट किया था, काफ़ी टाइम हो गया, अब अच्छे से अपना जो है वो पैसा बनाना है। जो चीज़ें हमने हमारे फेवर में जा रही है, जो चीज़ें हम ट्राई कर रहे हैं या जो स्ट्रेटजीज भी हम अप्लाई करें वो हमारे लिए वर्थफुली रह रही है। सो उस चीज़ को देखते हुए, सो अब इसका नाम ग्राफिक स्ट्रेटजी है, तो इसका एक सिंपल वे में नाम भी हम रख सकते हैं क्रिकेट का लो। क्रिकेट का लो के हिसाब से अगर आप चलोगे, आप उसके हिसाब से इन्वेस्टमेंट करोगे तो आप हंड्रेड एंड टेन परसेंट प्रॉफिट में रहोगे।
अगर आपका इन्वेस्टमेंट सही नहीं है, अगर आप पचास बार जीत भी रहे हो, पचास बार हार भी रहे हो, है ना, और आप हारने वाले पचास परसेंट में ज़्यादा इन्वेस्ट कर देते हो और जीतने वाले पचास परसेंट में कम इन्वेस्टमेंट कर देते हो, तो लॉस में तो आप ही रहोगे ना। बट अगर आप वही माइंड का इस्तेमाल करके अच्छे से एक बोलते हैं ना कि फंडामेंटली अगर आप अच्छे से चलोगे तो आप जो प्रॉफिट में ही रहोगे। तो अब इसकी हम स्ट्रेटजी की बात करते हैं, ग्राफिक स्ट्रेटजी की। मैं आपको दो प्लेयर्स के एग्जांपल दूंगा और बताऊंगा कि क्या कैसे ये एक्सचेंज वर्क करता है। तो दोस्तों आपने एक चीज़ तो सुनी होगी कि अब देखो एक्सचेंज पे हम एक प्लेयर को बाय या सेल करके खेल सकते हैं। अब एनालिसिस का मतलब क्या होता है कि जैसे हम एक प्लेयर को अगर वो अच्छा कर रहा है या काफ़ी टाइम से अच्छा नहीं कर रहा है, वो तो स्ट्रेटजी की बात होगी। बट कोई प्लेयर को अच्छा भी कर रहा है तो लोग क्या करते हैं, जो अच्छा कर रहा है तो उसको बाय कर लेते हैं, बुरा कर रहा है तो उसको सेल कर लेते हैं। ठीक है, ये भी एक डिसेंट सी चीज़ है। इसमें भी अगर आप ऐसा भी करोगे ना, जो वो कर रहा है कंटिन्यू उसके हिसाब से चलोगे, तो भी मैंने जो आज तक देखा है, जो सीखा है, तो सिक्सटी परसेंट आप प्रॉफिट में रहोगे। बड़ा नहीं कमा पाओगे बट कमा पाओगे एटलीस्ट, है ना। तो वही चीज़ है। बट उसमें अभी जो स्ट्रेटजी की हम बात करेंगे, इसमें हम एक प्लेयर का पीछा करके ही पैसा बनाते हैं। इन्वेस्टमेंट कैसे करते हैं वो चीज़ें आपको अच्छे से बताई जाएगी इसमें। तो सबसे पहले ये तो हो गया, जैसे ट्रेविस हेड की बात करेंगे हम, डेडिकेटेड वीडियो ट्रेविस हेड पे है। सो ट्रेविस हेड ने क्या किया, देखो अभी इसकी लास्ट टेन इनिंग्स है ये, जो हाल ही में अभी इंग्लैंड के खिलाफ दो मैच हुए थे, तो उसके अंदर एक में इसका 59 स्कोर था, एक में 31 था, है ना। उससे पहले जो स्कॉटलैंड के खिलाफ सीरीज हुई थी उसके फर्स्ट मैच के अंदर इन्होंने 80 रन की नहीं खेली, उसके बाद डक पे गए, फिर 12 रन पे गए। तो अब देखो हम कोई प्लेयर्स को बाय करते हैं, अब देखो सिंपल वे में इसका मेन लॉजिक ये रहता है, अगर कोई बंदा पूछे कि इसमें Prediction कैसे करते हैं एक्सचेंज में, अब जैसे कि ट्रेविस हेड हो गया, उसकी हम बात करते हैं, जैसे इसका इसने मतलब दस मैच खेले हैं, ठीक है ना, उसमें तीन सौ रन किया, तो एक मैच की एवरेज आ गई तीस, तीस रन की। अब तीस रन में हम ये देख सकते हैं कि कितनी बाउंड्रीज लगाता है, दो तीन चौके या एक सिक्स लगाता है, तो उसके एक्स्ट्रा पॉइंट हो गए। उसमें भी देखते हैं कि कैचेस कितने पकड़ता है, फील्डिंग से एक आध कैच आता है या नहीं आता। तो ये प्रोबेबिलिटी लगा के हम जो उस प्लेयर से देखते हैं कि हाँ ये चालीस पॉइंट वैसे लगभग देता ही देता है एन एवरेज दस मैच का निकाले तो। तो वही बात मैं आपको इस वीडियो में समझा रहा हूँ कि अब उसका रेट बत्तीस चौंतीस की जितना भी हो बाय का, अगर उसका ये सीन है कि लगभग दस मैच से एवरेज निकलती है। हम क्या करते हैं कि ट्रेविस हेड को हमने जैसे कि अब यहाँ से एक एग्जांपल लेके चलते हैं, ठीक है, यहाँ से मैंने सेल किया, मेरा लॉस हो गया क्योंकि इसने सत्रह में चौंतीस रन किए, सत्रह बॉल में चौंतीस रन किए। ऑल ओवर इसका रेट रहता है चालीस से बयालीस रुपये सेल का, तो भी हम लॉस नहीं बोलेंगे, नो लॉस नो प्रॉफिट। उसके बाद फिर से हमने इसको सेल किया, अब फर्स्ट गेम में इसने हमें लॉस नहीं दिया बट प्रॉफिट भी नहीं दिया, दूसरे में इसने हमें लॉस दे दिया, थर्ड में again no loss no profit. But overall हमने तीन मैच में इन्वेस्ट किया, दो में हमारा वापस आ गया, बट एक का लॉस है। जैसे अब इसमें हम एक अंदाजन रेट लगा देते हैं, जैसे कि हमने एक हज़ार का इन्वेस्टमेंट किया तो हमारा हज़ार का हज़ार चला गया, क्योंकि इसने लगभग ऑलमोस्ट रन्स जो किए हैं उसके हिसाब से जो इसका सेल रेट होता है उसका इसने डबल पॉइंट दे दिया, तो हमारा पैसा चला गया। बट जैसे ही मैं नेक्स्ट मैच के अंदर, अभी इसमें एक हज़ार गया था ओवरऑल मेरा इस पर, अब मैं इसके जो आगे आने वाले मैचेस में इसका वेट करके इस पर मतलब पूरा एकदम से होता है ना कि इस इसी प्लेयर से कमाना है मेरे को, तो मैं क्या करूँगा, तीन हज़ार रुपये लगाऊंगा।
अब देखो तीन हज़ार लगाऊँगा, ये गया जीरो पे, डक पे, मतलब इसके पॉइंट हो गए जीरो अगर ये फील्डिंग वगैरह से कुछ पॉइंट ना देता है, बट बाद में चांसेस थोड़े से कम ही हो जाते हैं। कुछ पचास में से कुछ हम बोल सकते हैं एक दो मैच ऐसे होते हैं जहाँ पर कि कोई फील्डर एक ही पारी में पाँच पाँच कैच पकड़ लेता है, जिससे कि एक कैच का आठ पॉइंट हो गया तो पाँच कैच के हो गए चालीस पॉइंट, तो वो चांस रहता है कि वो कैच से ही हमारा रेट के इक्वल आ जाता है, सो और ऊपर रन करता है तो वो लॉस हो जाता है। बट मोस्ट प्रोबेबली इसमें इनके जीरो ही थे। सो हमने एक हज़ार लगाया था टोटल तीन मैच में, जिसमें दो में हमारा नो लॉस नो प्रॉफिट रहा, एक में एक का हज़ार चले गए। तो फिर जिस मैच में ये आउट होने वाला था जीरो पे हमने तीन हज़ार लगाए, तो हमारा हो गया। अब इसे जीरो पे गया तो तीन का डबल होगा सीधा छः हज़ार। टोटल हमारा इन्वेस्टमेंट था एक हज़ार, तीन हज़ार, चार हज़ार हमने लगाए और रिटर्न आया हमारा भैया छः हज़ार का, प्रॉफिट हो गया दो हज़ार का। तो देखो दोस्तों ये बिल्कुल सेफ स्ट्रेटजी है। इसके रिगार्डिंग मैंने एक चैनल पे पहले भी वीडियो बना के रखा, आप देख सकते हो उसको, जिसमें मैंने अच्छे से समझाया हुआ विद प्रूफ। तो कहने का मतलब कि अगर आप दस मैच में भी कंटिन्यू एक प्लेयर का पीछा करोगे उसकी एवरेज के अकॉर्डिंग, अगर उसकी एवरेज ऐसी है कि दस मैच में पंद्रह सोलह इतनी एवरेज है, तो उस प्लेयर को मतलब बिलो कम एवरेज का है वो अपने रेट के, तो वो सोलह ही पॉइंट दे पाता है, तो उसको करो भैया सेल। जिसकी एवरेज हो तीस पैंतीस की, मतलब वो अगर दो गेम में फ्लॉप भी होता है तो जो पैंतीस पैंतीस वाली एवरेज है वो तीन गुना कर दो पैंतीस को, तो मतलब वो एक, एक मैच ऐसा है जिसमें सौ पॉइंट भी देगा दस मैचेस में से, सो हमारा हो जाएगा भैया प्रॉफिट। तो यही चीज़ है। अब उसके बाद हम बात करने वाले हैं ट्रेविस हेड की जो पाँच इनिंग थी, ये तो हो गया टी ट्वेंटी इंटरनेशनल का, जैसे यहाँ पे हमने सेल किया तो हमारा हो गया भाई लॉस। फिर अगेन हम इस चीज़ को दोहराते हैं, दो बार हमने फिर इसको सेल किया, दो बार लॉस हुआ, तीसरी बार बढ़ा के जो हमने इन्वेस्टमेंट की बात कर रहे हैं कि वन एक्स थ्री एक्स ऐसा करके आप जो है वो इन्वेस्टमेंट करो, आप डेफिनेटली प्रॉफिट में रहोगे। फिर अगेन ये जीरो पे चला गया, हमारा प्रॉफिट हो गया। फिर हमने अगेन सेल किया, प्रॉफिट हो गया, ठीक है ना, फिर ये चलेगा। तो इस प्रकार से आप उसकी एवरेज को अब देखो जिस हिसाब से कोई बंदा एनालाइज करेगा, ट्रेविस हेड का देखो चौंतीस, ये हो गया अड़सठ, फिर इकतीस, फिर छिहत्तर, फिर अस्सी, फिर फिफ्टी नाइन, फिर थर्टी वन, मतलब इसने दस इनिंग में लगभग लगभग सात बार तीस से प्लस प्लस का स्कोर किया। तो कोई मतलब ऐसा बंदा मैं कम ही देखूंगा जो इसको सेल करना प्रेफर करेगा। सेल वो बंदा करेगा जिसके पास अच्छा खासा बजट है, वो सोचेगा कि अगर ये बीस मैच में भी कुछ कर जाए तो मेरे को फ़र्क नहीं पड़ेगा। बट मोस्ट प्रोबेबली लोग क्या करेंगे कि इसकी एवरेज अच्छी है तो इसको बाय करना है। तो मैं एक चीज़ ये नोटिस रखना कि जिस प्लेयर की लगभग दस इनिंग में से पाँच छः या सात इनिंग जैसे ये अपने ट्रेविस हेड ने खेली है इंटरनेशनल लेवल पे तीस रन प्लस की खेल के रखी हुई है, तो उसको अगर आप नेक्स्ट मैच का कोई टारगेट लो, जैसे कि पाँच मैच में क्या करना है, तो उसको बाय के लिए सिलेक्ट करना। जिसकी एवरेज पंद्रह से कम हो या इवन बीस तक भी हो तो उसको आप जो सेल से स्टार्ट कर दो नेक्स्ट फाइव मैच के लिए। तो ये है दोस्तों अपनी ग्राफिक स्ट्रेटेजी का। बाकी आपको नेक्स्ट एग्जांपल देता हूँ, ये तो हो गया ट्रेविस हेड का इंटरनेशनल रिकॉर्ड, ठीक है ना। बाकी आपको मैं एक चीज़ और दिखा देता हूँ, टेस्ट का भी दिखा देता हूँ, क्योंकि आगे भी ऑस्ट्रेलिया का दौरा होना है तो ये आपको चीज़ जो है वो इन्फॉर्मेटिव रहेगी, आपको काम आने वाली है। तो ये टी ट्वेंटी वाली थी, ये आ गई ओडीआई वाली। तो ओडीआई में भी आप देख सकते हो कि इसने किस प्रकार से कितनी फिफ्टी लगाई है। यहाँ पर एक हो गई, दो, तीन, चार, मतलब दस में से चार बार इसने जो है वो फिफ्टी प्लस स्कोर किया और दो बार हंड्रेड प्लस। तो पोटेंशियल है इस प्लेयर में, ये ओडीआई के भी लायक है, टी ट्वेंटी के भी लायक है। तो कभी भी अगर आप इस प्लेयर का पीछा करो ग्राफिक स्ट्रेटेजी के अकॉर्डिंग तो इसको हमेशा बाय के लिए रखना। बाकी आप टेस्ट का भी देख लो, इसके जो टेस्ट की जो इनिंग है तो कितना इसने अच्छा किया हुआ, सारा आप ओवरऑल हिसाब किताब देख सकते हो। अब बात कर लेते हैं भैया, ये तो था इसका इंटरनेशनल, मतलब ये इंटरनेशनल लेवल पे भी जैसे टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप हो गया तो उसके लिए तो इसमें वो है ही मादा। कुछ प्लेयर होते हैं ना कि जो लीग्स के अंदर अच्छा करते हैं, लाइक आईपीएल हो गई, सीपीएल हो गया, पीएसएल हो गया, बट इंटरनेशनल लेवल पे आते ही वो मतलब अच्छा नहीं करते। जैसे कि आप आजम खान का एक बेस्ट एग्जांपल ले लो, तो उस हिसाब से क्योंकि इंटरनेशनल मैचेस भी ये खेलते रहते हैं, लीग्स भी ज़्यादा खेलते हैं, तो हमारे को क्या किसमें क्या करना होता है तो सब डाटा मैं आपको दे रहा हूँ, है ना। ये टेस्ट हो गया। अब डोमेस्टिक की हम बात करते हैं इसकी। तो दोस्तों अभी जो एक मेजर टी ट्वेंटी लीग चली थी उसके अंदर ट्रेविस हेड इंटरनेशनल का हमने देख लिया, अब ये है मेजर लीग। तो इसने क्या किया, मैंने आपको बताया हुआ है ग्राफिक स्ट्रेटजी में क्या करना है आपको। मेनली एक चीज़ मैं आपको फिर से दोहरा देता हूँ, अगर कोई प्लेयर पाँच मैच में अच्छा कर चुका है तो छठे गेम में उसको सेल करो कि उसका क्रिकेट का ये नियम है, कोई प्लेयर अगर अच्छा करा तो उसका बुरा भी आएगा तो वो उस दिन फ्लॉप भी होगा। तो और ट्रेविस हेड जैसे प्लेयर लगभग मोस्ट प्रोबेबली आपको देखने को मिलेंगे, या तो वो चार रन पे या उससे कम या जीरो पे लगभग जाते हुए दिखाई देंगे, जो प्लेयर्स कंटिन्यू अच्छा करते हैं। और ट्रेविस हेड जैसे प्लेयर अगर जिस हिसाब से इनका रेट होता है सेल में, अगर जिस बंदे ने ट्रेविस हेड ने अगर पाँच मैच में अच्छा किया तो उसका रेट तो पचास पचपन सेल के करीब होगा टी ट्वेंटी में भी। तो अगर वो दस के अंदर भी चला जाए, पंद्रह के अंदर भी चला जाए तो भी हमारे लिए प्रॉफिटेबल है। सो अब देखो ये मेजर टी ट्वेंटी लीग थी, इसके अंदर इसने पाँच मैच खेले, कंटिन्यू मैं बता रहा हूँ, जिसमें मतलब मैचेस तो बहुत खेले बट पाँच मैच में कैसे किया इसने, एक में फिफ्टी फोर रन की इनिंग खेली आप देख सकते हो। फिर आया नेक्स्ट गेम फिफ्टी वाला जो, उसके बाद भी फिफ्टी फोर कर दिया इसने, ठीक है ना। दो फिफ्टी फोर किए, एक में बत्तीस में जो फिफ्टी फोर था, एक में थर्टी थ्री में फिफ्टी फोर रन थे। उसके बाद अगेन फिफ्टी थ्री रन, तीसरी फिफ्टी हो गई कंटिन्यू। उसके बाद अगेन चौथी कंटिन्यू फिफ्टी छप्पन की। उसके बाद ये पांचवा मैच भी इसने सत्तर मार दिया। अब कोई बंदा सोचो कि चार मैच में इसको सेल के लिए ट्राई कर रहा था, फिर पाँचवें में सेल किया जिसमें इसने सत्तर मार दिया, तो उसने सोचा कि यार पहले तो ये पचास पचास के अंदर ही रह रहा था, साठ के अंदर था, अब मैंने जैसे ही पाँचवें मैच में बढ़ा के किया इसने तो सत्तर मार दिए। तो कुछ बंदे क्या कर देते हैं यहाँ पे स्टॉप कर देते हैं इन्वेस्टमेंट करना कि ठीक है इस प्लेयर से हमने इतना लॉस खा लिया तो हम सहन कर लेंगे, बट नहीं, नेक्स्ट मैच में देखो डर इसी इसलिए इसलिए बैठ गया क्योंकि इसने पहले तो पचास पचास कर रहा था, जिसमें ज़्यादा लगाया पाँचवें में तो सीधी सी बात है कितना एक्स जाएगा ना, तो उसका क्या हुआ उसको डर बैठ गया कि यार सत्तर मतलब पाँच मैच अच्छा कर गया तो कोई बड़ी बात नहीं कि छठे में भी कर जाएगा। फिर देखो पूरा चांस है कि छठा ना तो सातवां तो टी ट्वेंटी के लिए स्पेशलिस्ट जो टी ट्वेंटी खेलते हैं उसके लिए सातवां एकदम कंफर्म है। और ओडीआई में थोड़ा मानते हैं कि हाँ पाँच से सात बार हो सकता है, बट ये भी अगर आप दस प्लेयर के साथ ग्राफिक स्ट्रेटजी लगाओगे ना तो कोई एक आध प्लेयर ऐसा कारनामा कर पाएगा जो कि या तो तीन चार मैच में लगातार फिफ्टी मार देगा, पाँच मैच में टी ट्वेंटी में फिफ्टी मार देगा, या ओडीआई में पाँच छः मैच में फिफ्टी मार देगा लगातार। अदरवाइज कोई दो तीन मैच में ही मोस्ट प्रोबेबली या मुश्किल से चलता है टी ट्वेंटी में, और ओडीआईज में मुश्किल से तीन चार बार, बस ये टी ट्वेंटी में दो तीन बार कर लो, उसके अलावा नहीं हो सकता। इसमें मैंने सी पी एल में भी आपको बहुत सारे एग्जाम्पल दे दिए थे, ट्रिस्टन स्टब्स का, शे होप का, ऐसे बड़े बड़े प्लेयर्स के बारे में मैंने चीज़ बताई है। अभी एक चीज़ रही है वो है अपना क्विंटन डिकॉक, उसका भी मैं आपको प्रूफ दूंगा विद प्रूफ। देखो उसमें तो मैं इन्वेस्टमेंट भी कर रहा हूँ ना, तो जिस दिन आपको टोटल बताऊंगा कि इतना मैंने इन्वेस्ट किया था, इतना मेरे को रिटर्न आया और इतना मेरा प्रॉफिट हुआ, वो भी आपको जल्दी मिलेगा। उसके बाद ट्रेविस हेड ने 53 की खेली, आप देख ली। अब सत्तर के बाद क्या हुआ, जैसे ही उसका छठा मैच आया ग्राफिक स्ट्रेटजी के अकॉर्डिंग, अब काफ़ी लोग तो हार मान चुके होंगे, जिसने हार नहीं मानी उसने नेक्स्ट में भी इन्वेस्ट किया।
ये हो गया उस नौ रन पे आउट। और इसमें ऑल ओवर ऑल ओवर लगभग हम बात करें ना, इसका पचास से पचपन रुपये सेल का था, तो इसने लगभग ज़्यादा से ज़्यादा मैं बोलूँ चालीस पैंतालीस रुपये पर शेयर हमें प्रॉफिट दे दिया। चालीस तो मान के ही चलो, लगभग सौ में से एक सौ अस्सी परसेंट हमारा रिटर्न आ गया, एट्टी परसेंट हमें प्रॉफिट में ही रखा इसने। सो ये है ग्राफिक स्ट्रेटेजी देखो। और ये भी बोलोगे ना कि पाँच मैच का फंड कहाँ से लाएं, तो ये मैक्सिमम हो सकता है, मैं ये बता रहा हूँ। एक जैसे मैंने बताया ना, दस में से कोई एक आध प्लेयर करता है, बाकी देखो फिफ्टी तो लगती नहीं है, बट तीस पच्चीस तीस पच्चीस तीस करते रहते हैं, जिसमें कि एक दो में लॉस होता है, बाकी लॉस भी नहीं होता। अगर पाँच मैच खेलेंगे, दो में नो लॉस नो प्रॉफिट, दो में लॉस और एक में प्रॉफिट, तो फिर इन्वेस्टमेंट तो हमारा तीन तीन बार भी गया ना पाँच में, तो वही चीज़ है। तो अब बात कर लेते हैं हम नेक्स्ट एग्जाम्पल की। जैक फ्रेशर मैकगर्क, आपने देखा होगा स्कॉटलैंड में हमने इसको जो है वो ग्राफिक स्ट्रेटेजी के लिए लगाया था, तो इसके टोटल ही सोलह रन थे, दो में ये डक पे गया था, एक में सोलह रन किए थे। अब भाई सोच लिया तीन मैच में फ्लॉप हो गया, चौथे में जिसने बढ़ा के लगाया, चौथे मैच में इसने लगा दी फिफ्टी, ऑलमोस्ट टू एक्स हमारा हो गया, प्रॉफिट हो गया। तो ये है ग्राफिक स्ट्रेटेजी क्रिकेट का लो। बड़े बड़े प्लेयर्स का भी मैंने अभी बता दिया, डेडिकेटेड वीडियो आपको ये तो चलो मैं सीधा बता रहा हूँ स्कोर कार्ड का इमेज के थ्रू, बाकी जो नेक्स्ट वीडियोज़ मिलेंगे आपको एक एक प्लेयर का, उसका देखो रियल मीनिंग ही एक्सचेंज का ये है कि एक प्लेयर से हम खेल सकते हैं, तो एक प्लेयर का ही जेन्युइन फ़ायदा उठाए ना। हम सोचते हैं कि बाईस में से ये चल गया, ये चल गया, कंफ्यूज होते हैं। तो सीधी सी बात है, अगर आप इंटरनेशनल दौरे वगैरह होते रहते हैं लगातार, आप देखोगे कभी ऑस्ट्रेलिया इंडिया का, कभी इंडिया पाकिस्तान का, या सॉरी इंडिया पाकिस्तान का नहीं, इंडिया और इंग्लैंड का, या पाकिस्तान बांग्लादेश का, ठीक है ना, एक साइड में चलते रहेंगे ये यूएई नमीबिया वगैरह, तो ये टूर्नामेंट चलते रहते हैं। तो सब टीम के अगर आप एक एक प्लेयर भी निकालोगे तो आपको महीने के सोलह प्लेयर मिल जाएंगे, जिसके कि लगभग अगर एक टी ट्वेंटी जैसे आज हुआ है, फिर एक से दो दिन का ब्रेक लग के फिर आएगा। तो इस प्रकार से अगर आप देखोगे ना तो तीस दिन में मोस्ट प्रोबेबली पंद्रह मैच मिलेंगे उस प्लेयर के, तो उस पर आप तीन बार ग्राफिक स्ट्रेटजी लगा लो। और सभी टीमों के अगर प्लेयर उठाओगे इंटरनेशनल टीम्स के, बीच में तो लीग्स वगैरह चलती रहती है, अभी सीपीएल चल रहा है, फिर बिग बैश लीग आ जाएगा, फिर इंटरनेशनल लीग टी ट्वेंटी आ जाएगा, पीएसएल आ जाएगा, साउथ अफ्रीका टी ट्वेंटी लीग आ जाएगा, तो ये सब कुछ चलती रहेंगे। सो इस प्रकार से आप प्रॉफिट बना सकते हो, जिसमें कि आपको इन्वेस्टमेंट का पता रहेगा। अदरवाइज हम क्या करते हैं कि जैसे आज मैच चल रहा है इंडिया और ऑस्ट्रेलिया का, तो उसमें पैसा लगा दिया, पता नहीं किस प्लेयर को हमने सेल किया, नेक्स्ट गेम में कोई और मैच हुआ तो उसमें हमने कर दिया, ठीक है ना, हमें पता ही नहीं रहता किससे हमें कितना लॉस हुआ है, किससे हमें कितना प्रॉफिट हुआ है। हमने हज़ार डाल दिया, दो सौ डाल दिया, पाँच सौ डाल दिया, हमारा कुछ फंडामेंटल स्टेटस ही नहीं रहता, जिससे हम पता नहीं रहता। अगर हम दस हार के तीन जीत के खुश रहते हैं कि हम जीत गए जीत गए, बट सच्चाई ये होती है कि हम लॉस में ही रहते हैं। सो उस हिसाब से देखो जो जो मैच चल रहे हैं, ऐसा ऐसा नहीं बोल रहा हूँ कि एक ही बस महीने में एक ही प्लेयर का पीछा कर लो, नहीं, सब टीम के एक एक प्लेयर से उठा लो और डेली का प्रॉफिट कमाओ। अदरवाइज तो ऐसा हो गया ना कि आज मैच है कोई सीरीज़ का, हम सिर्फ एक ही प्लेयर को फॉलो कर रहे हैं, जैसे कि विराट कोहली हो गया, अब वो आज वो फ्लॉप हो गया, हम वेट करेंगे दो दिन बाद मैच आएगा, तो इसमें तो फिर हम उतना खेल नहीं पाते हैं। तो सब टीम के एक एक प्लेयर उठा सकते हो। और ये क्रिकेट का लो है, अगर कोई प्लेयर दो तीन बार फ्लॉप हो गया तो वो चौथी बार चलेगा ही चलेगा। तो उस हिसाब से मैं बोल रहा हूँ कि एक्सचेंज का रियल मीनिंग ये है कि अगर जेन्युइनली एक प्लेयर से प्रॉफिट उठाना तो इस प्रकार से आप उठा सकते हो। इस पर मैं आपको next with investment with loss और विद प्रॉफिट और कितना मेरे को रिटर्न आया, कितना प्रॉफिट हुआ, सब बताऊंगा मैं आपको।
सो, दोस्तों ये चीज़ें हैं। बाकी देखो अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करना, टेलीग्राम को भी ज्वाइन कर लेना। और Fantasy Yatra एप्लीकेशन देखो दोस्तों, इसका डाउनलोडिंग वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा, ठीक है ना, वहाँ से डाउनलोड कर लेना। और वहीं अगर हम बात करें, देखो यहाँ पर अभी हमारा अच्छा शुभारंभ हो गया। आज जो हमने मैच खेले थे उसमें लगभग हमारा क्लीन स्वीप रहा है। सो हमारी वो नेक्स्ट की जो उतनी बढ़ गई है और अब थर्ड लेवल पे हैं, अगर हम बाईसवें लेवल पे पहुँचते हैं एक करोड़ रुपये मिलेगा। तो अब मैं जिस मेंटलिटी से खेल रहा हूँ, बहुत सारे भाई बंधु बोल रहे हैं कि भाई वीडियो दो वीडियो दो, तो आपको जल्द ही वीडियो देखने को मिलेगा, ठीक है ना। और अभी देखो क्लीन स्वीप हुआ है, आपको एक्सचेंज की पिक के साथ साथ टीम्स भी मैं देने लग गया हूँ ड्रीम इलेवन पे, क्योंकि देखो अब मेरे को तो ये आसान लगने लग गया, क्योंकि एक एक प्लेयर पे तो रिस्क होता है। तो अब जिस प्लेयर को हम सेल करते हैं तो उसको रीज़न वाइज अगर हम उसको ड्रीम टीम में हटा के चले और उसका सिलेक्शन रेट सोचो कि नब्बे परसेंट हो, तो ऑलमोस्ट हम वो एक प्लेयर की जगह कोई ऐसा प्लेयर ले ले जैसे कि किसी का अगर ninety two ninety five percent selection है और वो जल्दी आउट हो जाता है, है ना। जैसे कि अभी हम देख रहे थे ट्रेविस हेड के बारे में, अगर पाँच मैच अच्छा किया तो लोग छठे में भी उसको कैरी करके चलेंगे। अगर उसका 95 परसेंट सिलेक्शन है और वो डक पे आउट हो जाता है या चार पाँच पॉइंट पे आउट हो जाता है और हम उसकी जगह एक डिफरेंशियल प्लेयर लेते हैं, अगर वो सत्तर अस्सी पॉइंट दे जाता है तो हम वन साइडेड जीतते हैं। और ऐसी ही स्ट्रेटजी मैं इस मैच में लगाई थी और देख सकते हो आप दस मैच खेले, दस कॉन्टेस्ट खेले, नौ जीत गए। सो मैं आपको जो बता रहा था ना अभी Fantasy यात्रा के लिए कि हम अगर सौ की से खेलते हैं नेक्स्ट लेवल पे अगर हम उसको पचास की भी लेके जाते हैं तो भी हमारे लिए प्रॉफिटेबल रहता है। तो वो मैंने कम से कम बताया था और उसमें भी लोग बोल रहे थे भाई ये बातें करना आसान होता है, बट नहीं, देखो जिस हिसाब से अभी आज दस में से नौ कॉन्टेस्ट में जीत गया, मेरे को पूरा अच्छी वाइब्स आ रही थी, सो मैंने कवर किया और प्रॉफिट भी हुआ आप, आपके सामने है, ठीक है ना। तो उस हिसाब से अगर हम डिसाइडेड ऐसा नहीं कि हम रोज़ खेलेंगे, देखो कुछ मैच में हो सकता है मैं दस में से पाँच कॉन्टेस्ट तो जीत ही रहा हूँ, एकदम से तो लॉस किसी में भी नहीं हुआ, तो वो हम अवॉइड भी कर सकते हैं अगर हमें पूरा फोकस से खेलना। ठीक है मैं खेल रहा हूँ, मेरे को अच्छा लग रहा है, बट अगर किसी को लगे कि नहीं मेरे को तो सौ में से नेक्स्ट लेवल पे जो है वो हार जीत के ओवरऑल करके अस्सी की लेके जानी, तो आसान सा काम है। सिलेक्टेड मैच खेलो, ऐसे मैचेस खेलो। अब मैंने जैसे, जैसे दस कॉन्टेस्ट लगाए हैं, अगर मैं सौ लगाता तो जिस हिसाब से अभी एवरेज आई है तो नब्बे पचानवे कॉन्टेस्ट में जीत जाता। तो ऐसा करते करते तो मैं तो पाँच हज़ार में अगर तेरहवें लेवल पे सौ की लेके चला जाऊँ तो बत्तीस लाख रुपए बनते हैं। बट हमारा टारगेट ये है कि बार अगर छोटा भी पैसा निकले बट हमें मेनली पैसा निकालना है। सो टेलीग्राम पे आपको डाउनलोड लिंक मिल जाएगा या इस व्हाट्सअप चैनल का भी ज्वाइनिंग लिंक है वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, तो वहाँ से आप व्हाट्सअप चैनल को भी ज्वाइन कर लेना। तो बाकी मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।